नमस्कार दोस्तों मैं सुद्दे सिंचोहान आपके अपने जैस्टोन एक्सपोर्ट के यूटूब चैनल पर हार्दिक अभिनन्दन करता हूँ हार्दिक स्वागत करता हूँ जैसा कि आप सुभी को पता है कि नेच्रल स्टोन वोल क्लेडिंग टाइट से रेटेड हम हर तरीके के उतपात समय समय पर लेके आते हैं उनकी हम जानकारिया देते हैं कि वो किस तरीके से बनाए जाते हैं या उनकी से संबंदित अन्य तरीकी की कोई भी प्रसंड हो कोई भी क्यूरी हो कोई भी किसी भी तरीके का सवाल हो वो हम जवाब देते हैं हमारी फैक्टरी के अंदर यह हम फैक्टरी आउटलेट से हम लाइब हैं हमारी फैक्टरी में लगबद इस तरीके के 500 से 600 डिजाइन इजाद किये जाते हैं हम हर वीडियो में ये बताते हैं कि उस उत्पात को कैसे तो बनाया जाता है और उसकी में स्पेसिफिकेशन क्या होती है जैसा कि आप सभी को ग्यात है कि जैस्टोन एक्सपोर्ट को 20 वर्स का अधवाव है अर्था विगत 20 वर्सों से हम नेच्रल इस्टोन प्रोडेक्ट्स बना रहे हैं तो हमें इस बात का ध्धान है या हम इस चीज को लेकर के जालते हैं कि बहतरी उत्पात बनाने के लिए कुछ उनवत्ता वाले नेच्रल स्टोन का तक्चा मेट्रियल होता है वो रो मेट्रियल लिया जाता है और उनको सही तरीके से सही कारिगरों के हातों से बना करके जो आपने सपना देखा था अपना घर बनाने का अपना ओफिस बनाने का उन सपनों में हम सरीक होते हैं और आप तक वो बहतरी उत्पात पहुचाते हैं ताकि आपका जो ड्रीम है जो हाउस का जो ड्रीम है आपक अपने ओफिस में लगाते हैं तो वो दिवार एक बिल्कुल प्राकर्तिक सोंधरिये का रूप देती है हमारे हर वीडियो के अंदर हमने जैसा कि पहले बताया था कि हम हर वीडियो में एक उत्पात लेकर के उस प्रोडेक्ट के बारे में हम जानकारी देते हैं आप हमारे पहले के वीडियो में भी देख सकते हैं कि सभी तरीके के जो उत्पात है उसको एक एक करके समझाया जाता है कुछ एक वीडियो ऐसे भी है जिनके अंदर हमने ये बताया था कि नेचरल स्टोन वोल कलेडिंग को कैसे बनाया जाता है मैं आज कर देख रहा हूँ कि यूट्व चैनल के ऊपर काफी ऐसे लोग हैं जो नेचरल स्टोन वोल कलेडिंग टायल के बारे में सुचनाए देते हैं हमारे पास में अनुभाव है, बीस वर्स का अनुभाव है, हम लगाता है, नेचरल वोल क्लेडिंग टाइल्स बनाते हैं और वो बना करके आप तक पहुंचाते हैं आज इसी कड़ी में, आज हम एक प्रोडेक्ट के बारे में आपको जानकारी दे रहे हैं, वो जो हमारा प्रोडेक्ट है, वो JSPS 113 है, हमारे पास में इस तरीके के लगवग 600 से 700 डिजाइन से अफलेबल है, लेकिन आज हम जिसके बारे में बात दरेंगे, वो है JSPS 113 अर्था सांदके का सर्फ्र城 घ्रिक हैं, लेकिन इसमें FINCES संगम करके, यह हमने इसなら當 अज्रेर इससे बिए इससके लिया, 40 साथ हैं, एक साथ के साथ में हमिने इसके उंदर, जो Sandy Cas Bu Part 2, अर यह हमारे कारिकर है, उनके त्वारा पहतरी हैं, इस तरीके से वूसे बनाए है, तो यह और उसके साथ में नेचुरल जो स्प्लिट है जिसको हम रोप सर्फेस बोलते हैं वो भी है अर्थाथ एक प्रोडेक्ट के अंदर एक नेचुरल स्टोन गोल्टाइस के अंदर हमने तीन फिनिसिस का समागम किया है और इन तीनों फिनिसिस के समागम के बाद में आप देख सक में जो उनके घर के ओफिस से जो फोटो आई है लगने के बाद में ये प्रोडेक्ट बहुत ही उंदा दिखाई देता है बहुत ही सुंदर दिखाई देता है साथ में दोस्तों मैं हमेशा इस चीज को कहता आया हूं कि जब भी आपको नेचुरल स्टोन मोरू प्लैडिंग से रिलेटेड किसी भी तरह की कोई भी सूचना हो या किसी भी तरीके का कोई भी परसन हो या हमारे से आपको कुछ भी पूछना हो तो हमारा जो वीडियो है उसके कमेंट बॉक्स में अपना सवाल लिखे और स्क्रीन के ऊपर जो हमारा ये नंपर चल रहा है उसके उपर आ अर्थात हम आपको भेजेंगे। पिछले वीडियो के अंदर भी और दो-तिन वीडियो में एक समश्या या एक तरीके का परसन हमेशा उजागर होता है। मैं हर एक वीडियो में जो आपका क्विशन होंगे, उनको भी हम यहां पर दोराएंगे, उनके बारे में भी बताएंगे। लोगों का यह कहना है या कई लोगों ने पूछा है कि जब यह नेचुरल स्टोन टाइज लगाई जाती है तो इसमें लगाने वाले मिस्त्री के दुवारा बहुत जादा ब्रेकिज करती जाती है। तो देखिए इसमें एक सिंपल तरीका यह है कि जब भी आप हमारे से उत्पाथ खरीदते हैं उत्पाथ खरीदने के पशात में जब आपकी साइट चालू हो या जब आप उस प्रोडेक्ट को लगाना शुरू करें तो उस मेकनिक से हमारी बात करें यह हम उनको एडवाइस क करेंगे हम उनको बताएंगे कि इसको किस तरीके से लगाए जाता है ताकि आपका जो डेमरेज है या यूं कहें कि जो मेट्रियल जो है वो ज्यादा बचे नहीं और ब्रेकल जादा नहीं है तो इसके लिए एक चीज यह होती ही कि जो इधर का जो पॉर्शन है और यह अगें फिर दूसरे वाला पार्ट आप इसमें लगाते लिए चले जाएं लाश्ट में जो गोल खतम हो जाती है तो उसके बात में जो टुकडा बजता है तो उसको भी हम कटिंग करके नेक्स जो हो है उसमें हम लेकर के आते हैं तो इस तरीके से कम से कम ब्रेके जाएगा और अगर आपको फिर भी अगर आपको दिक्कत आती है तो हमें फोल कीजिए और बात में जो मेकनिक है उससे हमारी बात करवाईए ताकि हम उनको समझा सके बता सके कि किस तरीके से आपको इसको किस प्रोडेक्ट को जो है आपको लगाना है आज आपने देखा कि J.S.P.S. यस 113 के बारे में हमने आपको जानकारी दी यह सैंडげ स्टोन से बना प्रोडेक्ट है और बहुत यु उनकता प्रोडेक्ट है और बनाने से लेकर के रो मेट्रियल खरीचने से लेकर के बनाने तक हम quality का धान रखते हैं हम गुनवत्ता का धान रखते हैं इसी लिए J.S.T. जैस्टोन एक्सपोर्ट 20 साल से आपकी सेवाओं में है और लगातार आपकी सेवाओं में लगातार जो है वो हम बना रहे हैं अगले भाग में हम फिर वापिस से इसी तरीके के पाथ के बारे में हम जानकरी देंगे आप जो भी नैच्टोन एक्सपोर्ट के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें आपके रिलेटिव हैं आपके फ्रेंड्स हैं अगर उनको भी नैच्टोन एक्सपोर्ट के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें आपके रिलेटिव हैं आपको इस तरीके की सारी information सूचना है हम आप तक पहुँचाएंगे साथ में हमारा जो वादा है हमारा जो commitment है हमारा जो goal है वो एक ही goal है customer satisfaction साथ में हम J-Stone Export आप से direct चुनना चाहते हैं अर्थार सीधा जो material है वो factory में बनेगा और उसके बाद में सीधा material customer के पास में जाएगा and user के पास में जाएगा अब आप समझ सकते हैं कि उसमें कितना पैसा बचेगा इस material के अगर हम cost की बात करें तो ये ज़्यादा महेंगा material नहीं है बहुत सस्ता material है इसकी costing लगबग 90 रुपे पर square fit के असपास में हमारा इहां का जो selling price है वो है और आप बजार में जब जाएगे तो आपको आपको अच्छी तरीके से अनभव हो जाएगा कि इस तरीके का जो हूंदा product है उनके वहाँ पर प्राइस क्या है हमारा goal है customer satisfaction आपका अपना जो सपना था घर बनाने का आपका जो सपना था एक अच्छा सा office बनाने का उसमें natural stone wall cladding style लगा करके उसको एक उंदा एक प्राकरतिक सौंदरिय प्रदान करना था हम उसमें सरीक होंगे हम आपके घर तक हम आपके office तक इस तरीके के जो उत्पात है अर्था जो natural stone wall cladding style के जो उत्पात है वो हम आप तक पहुचाएंगे अगले भाग में हम फिर आप से मिलेंगे एक नए उत्पात के बारे में जानकारी देते हुए एक नए product के बारे में जानकारी देते रहे देने के लिए आप अन्य तरीकी की कोई भी सूचना natural stone products related जो सूचना है वो हमारे इस YouTube चैनल के वीडियो में जाकर के देखें आज के लिए बस इतना ही और अगले भाग में फिर हम किसी ने किसी product के बारे में product के बारे में हम आपको जानकारी देंगे थैंक यू बाइ